So guys welcome back to Micro Classes. हमारी सीसीएस यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed फर्स्ट ईयर की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है Pedagogy of Physical Science. आज का हमारा टॉपिक रहेगा मूल्यांकन की प्रविधियाँ व तकनीकें। तो मूल्यांकन करने की कौन कौन सी तकनीकें होती हैं, कौन कौन सी प्रविधियाँ होती हैं, इस वीडियो में हम एक एक करके काफ़ी सारी टेक्निक्स की हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मूल्यांकन करने की कुछ ये विधियाँ होती है। मूल्यांकन में हम क्या करते हैं, बच्चों का किसी भी तरह से ज्ञान की जांच करते हैं कि उन्होंने जो सब्जेक्ट हम पढ़ा रहे हैं उसका कितना ज्ञान प्राप्त कर लिया है, बच्चों की प्रगति कैसे चल रही है। तो काफ़ी सारी विधियाँ होती हैं जिनके द्वारा हम बच्चों के इस ज्ञान की जांच कर सकते हैं, जैसे परीक्षा लेकर कर सकते हैं, ऑब्जर्वेशन, इसके अलावा भी काफ़ी सारी विधियाँ और होती हैं, तकनीकें और होती हैं। इनके बारे में आज हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हमारी विधि है परीक्षा, एग्जामिनेशन। देखो ये तो सबसे प्राचीन विधि है, सबसे सरल विधि है, इसके बारे में तो आप जानते ही हैं। इसके द्वारा आप क्या करते हैं, बच्चों के ज्ञान की जांच कर लेते हैं कि किसी भी विषय का बच्चों के पास कितना ज्ञान है। परीक्षा तीन प्रकार की होती है, लिखित, मौखिक और प्रायोगिक। लिखित में आप लिखकर अपना क्वेश्चनों का आंसर देते हैं और मौखिक में आप क्या करते हैं, बोलकर क्वेश्चन का आंसर देते हैं। प्रायोगिक में आप कुछ कार्य करके दिखाते हैं, कार्य कर पाते हैं तो परीक्षा में पास हो जाते हैं, कार्य नहीं कर पाते हैं आपको नंबर उसी प्रकार कम मिल जाते हैं। तो ये हमारी परीक्षा होती है। परीक्षा मूल्यांकन की सबसे प्राचीन विधि है। इसमें कक्षा में पढ़ाए गए विषय के आधार पर छात्रों के समक्ष कुछ समस्याएं प्रस्तुत की जाती हैं और छात्रों को उन समस्याओं का समाधान करने के लिए कहा जाता है, जिसके आधार पर छात्रों की विषयगत योग्यता की जांच की जाती है। हम बच्चों से कुछ प्रश्न पूछते हैं, समस्याएं पूछते हैं, समस्याएं रखते हैं बच्चों के सामने, बच्चों को उन समस्याओं का समाधान करना होता है। जिस प्रकार का समाधान करते हैं बच्चे, उसी के आधार पर हम बच्चों को नंबर दे देते हैं और उनके आधार पर बच्चों का मूल्यांकन करते हैं। तीन प्रकार की परीक्षा होती है हमारी, रिटन होती है, ओरल होती है, प्रैक्टिकल होती है। तो आसान सी है ये बात, तो आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे निरीक्षण, ऑब्जर्वेशन। अब मूल्यांकन करने का ये भी एक तरीका होता है कि आप बच्चों से कह दें कि आप कुछ काम करिए, कोई वस्तु बनाइए, पेंटिंग कीजिए, कुछ भी काम करिए, कोई टेस्ट दे सकते हैं आप बच्चों को करने के लिए, और उसके बाद आप बच्चों का अवलोकन करें कि कौन सा बच्चा उस काम को किस प्रकार कर रहा है, बच्चे का व्यवहार कैसा है, कितना हेजिटेटेड है वो, कितना डरा हुआ है उस काम को करने के लिए, कितना फ्रीडम के साथ किस तरह से कर रहा है। तो इससे भी आप बच्चे के बारे में काफ़ी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि किस बच्चे की किस सब्जेक्ट में रुचि है, किस बच्चे की कैसी योग्यता चल रही है, क्या चीज़ बच्चा कितनी तेज़ी से किस तरह से समझ रहा है। तो ये हमारा ऑब्जर्वेशन होता है। देखो ऑब्जर्वेशन एक तरह से आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे आपका वो होता है प्रैक्टिकल, लेकिन प्रैक्टिकल और ऑब्जर्वेशन में अंतर होता है। प्रैक्टिकल में आप कुछ काम करके दिखाते हैं, वो काम नहीं कर पाते तो आप फेल हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपका काम करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता। यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट होता है कि कैसे आप काम कर रहे हैं, व्यवहार वगैरह आपका कैसा है, फीलिंग आपकी कैसी चल रही है उस काम को करते हो, तो टीचर उस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करता है यहाँ पर।
निरीक्षण में छात्रों को कोई कार्य करने के लिए दे दिया जाता है। जब बच्चे उस कार्य को करते हैं तब शिक्षक उनका अवलोकन करता है। निरीक्षण के द्वारा बालकों के सामाजिक विकास, संवेगात्मक स्थिरता, बौद्धिक परिपक्वता के बारे में जानकारी मिलती है। इसके माध्यम से बालक में विकसित रुचियों, अभिवृत्तियों, अक्षमताओं, कौशलों का सही मूल्यांकन किया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा रेटिंग स्केल, जिसे हम निर्धारण मापनी बोलते हैं। तो रेटिंग स्केल कुछ इस तरह से होता है, एक स्केल होती है, उस पर हम रेट कर देते हैं। जैसे आप कहीं खाना खाने के लिए जाते हैं तो रेस्टोरेंट वाले आपको एक रेटिंग स्केल पकड़ा सकते हैं कि आप बता दीजिए हमारा खाना कैसा था, बहुत अच्छा था या अच्छा था या ठीक ठाक था, खराब था या बहुत खराब था। तो उसके अकॉर्डिंग आप उन्हें रेट कर देंगे अपने रेस्टोरेंट को। हमारे जो स्टाफ है उसकी सर्विस कैसी थी, सफाई कैसी रखी उन्होंने, बहुत ही बढ़िया सफाई रखी। पार्किंग की जगह हमारे यहाँ कैसी है, बिल्कुल बिल्कुल तो नहीं लेकिन ठीक ठाक बेकार है। खाना कैसा है, खाना तो बहुत ज़बरदस्त है। और चॉइस ऑफ फूड, जो हमारे यहाँ चॉइस दी हुई है, सबकी चॉइस वगैरह वगैरह कैसी होती है, तो वो ठीक ठाक रहती है। तो इस तरह से एक रेटिंग स्केल दे दी जाती है, उसके आधार पर हम किसी भी रेस्टोरेंट को, किसी भी चीज़ को रेट कर सकते हैं। उससे में जो रेस्टोरेंट वाले हैं वे देखेंगे कि किस चीज़ में हमारी रेटिंग ख़राब आ रही है और उसमें में फिर सुधार कर लेंगे। तो ये भी एक तरह से रेस्टोरेंट का हमने मूल्यांकन कर लिया, अपने रेस्टोरेंट का मूल्यांकन कर लिया, नहीं कर लिया। तो इसका यूज एक टीचर अपने कोई स्कूल में भी कर सकता है, कॉलेज में भी कर सकता है। इसके लिए टीचर क्या करेगा, अलग-अलग बच्चों की इस तरह से रेटिंग स्केल बना लेगा कि बच्चा विद्यालय में समय पर आता है, बच्चा मेहनत कितनी करता है, इसके अलावा बच्चे जो हमारे अनुशासन है उसको कितना पालन करता है, शिक्षकों की इज्जत कितनी करता है, इंग्लिश का होमवर्क किस स्तर तक घर से ही कर कर लाता है। तो एक तरह से रेटिंग स्केल एक टीचर तैयार कर लेगा। फिर बच्चे से कुछ काम करने के लिए कहेगा या अपने अनुभव के आधार पर अलग-अलग टीचर अपनी उस रेटिंग स्केल को भरेंगे कि बच्चा विद्यालय रोजाना किस स्तर तक आता है, कि हाँ ठीक ठाक है, रोजाना सी आ ही जाता है, कभी कभार रहता है। तो बच्चा मेहनत कितनी करता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है बच्चा। बच्चा इसके अलावा जो अपनी डेस्क वगैरह है उसकी सफाई वगैरह कैसे रखता है, तो बिल्कुल भी नहीं रखता है। अनुशासन का पालन बच्चा कैसे करता है, तो बिल्कुल भी अनुशासन का पालन नहीं करता है। तो इस तरह से जब कई टीचर बच्चे को इस तरह रेट दे देंगे तो उस रेटिंग स्केल के आधार पर भी हम बच्चे के बारे में जानकारी ले सकते हैं कि यह बच्चा कैसा है, इसकी कैसी योग्यता है। तो रेटिंग स्केल इस प्रकार बच्चों के मूल्यांकन में सहायता प्रदान करता है। रेटिंग स्केल के द्वारा छात्रों के विभिन्न प्रगतियों, परिस्थितियों में विशेषताओं का मूल्यांकन किया जा सकता है। यह बालक की किसी विशेष क्षेत्र में कुशलताओं की जांच कर सकती है तथा उनके व्यवहार की प्रगति को हम विभिन्न मात्रा में प्रस्तुत कर सकते हैं रेटिंग स्केल के द्वारा। तो रेटिंग स्केल की खासियत क्या होती है, बालक का व्यवहार कैसे चल रहा है उसे विभिन्न मात्रा में प्रस्तुत कर सकते हैं कि बहुत खराब चल रहा है, ठीक ठाक चल रहा है, और ठीक ठाक चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया चल रहा है, कतई जबरदस्त चल रहा है। तो जो बालक का व्यवहार है उसे विभिन्न स्तरों में प्रस्तुत कर सकते हैं।
ये जो स्तर होते हैं सामान्यतः तीन, पाँच, सात आदि के होते हैं। जो रेटिंग स्केल हमारी तीन की होती है, पाँच की होती है, सात की होती है जनरली। तीन में तो का क्या आएगा, ठीक है, बढ़िया है या खराब है। पाँच में क्या आएगा, ठीक है, बढ़िया है और बहुत बढ़िया है, या फिर खराब है और बहुत खराब है। सात में क्या आ जाएगा, ठीक है, बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, खराब है, बहुत खराब है या बहुत ही ज़्यादा खराब है। तो इस तरह से हम अलग अलग स्तरों में रेटिंग दे देंगे, उस रेटिंग के आधार पर बच्चे के ज्ञान का प्राप्त कर लेंगे, बच्चे ज्ञान की जानकारी ले लेंगे कि बच्चे को किस विषय का कितना ज्ञान है, बच्चे के बारे में काफ़ी जानकारी हमें मिल जाएगी जिससे हम बच्चे का मूल्यांकन कर देंगे। तो ये रेटिंग स्केल टीचर बनाता है। ये रेटिंग स्केल की तरह ही एक सूची होती है हमारी मत सूची, जिसे हम चेकलिस्ट बोलते हैं। देखो रेटिंग स्केल में तो हम क्या करते हैं, कई स्तर बना लेते हैं छोटे छोटे कि बच्चा ये जो काम है किस स्तर तक करता है, ठीक ठाक करता है, खराब करता है, बढ़िया करता है। लेकिन चेकलिस्ट में स्तर इस तरह से स्तर नहीं होते, लेवल नहीं होते। चेकलिस्ट में क्या होता है, बस यस या नो में हम उत्तर दे देते हैं कि क्या बच्चा विद्यालय में आता है, आता है तो यस, नहीं आता तो नो। इस तरह से इसमें हम लेवल नहीं बना सकते कि हाँ बच्चा इतनी सफाई रखता है, ठीक ठाक रखता है, नहीं रखता है। होता चेकलिस्ट ये जो हमारा रेटिंग स्केल की तरह ही है, लेकिन इसमें लेवल्स नहीं होते। जैसे चेक रेटिंग स्केल में तो हम क्या कर सकते हैं, बच्चा अपनी डेस्क की कितनी सफाई रखता है तो ठीक ठाक रखता है, कम रखता है, ज़्यादा रखता है, इस तरह से हम कह सकते हैं। लेकिन चेकलिस्ट में क्या आएगा कि क्या बच्चा अपनी डेस्क की सफाई रखता है तो रखता है तो यस, नहीं रखता है तो नो। तो इसमें हम लिमिटेशंस हो जाती है, लेकिन इसके द्वारा भी हम बच्चे के बारे में काफ़ी जानकारी ले सकते हैं। ऐसे ही हम क्वेश्चन लिखेंगे कुछ कि बच्चा विद्यालय में समय पर आता है, गृह कार्य करता है, हार्डवर्क कितना करता है, हार्डवर्क करता है या नहीं करता है, इस तरह से। और जो अलग अलग टीचर हैं वे यस या नो करते रहेंगे, या तो यस या नो लिखेंगे या फिर ऐसे या फिर ऐसे कर देंगे, टिक करेंगे या क्रॉस करेंगे। इससे बच्चे के बारे में जानकारी मिल जाएगी कि बच्चे की प्रगति कैसी चल रही है, बच्चे का व्यवहार कैसा है। पड़ताल सूची या चेकलिस्ट द्वारा सही बिंदुओं के आधार पर छात्र की क्रिया एवं व्यवहार का मूल्यांकन किया जाता है। इसके द्वारा मूल्यांकनकर्ता छात्र की क्रिया और व्यवहार के सम्मुख हाँ या नहीं लिखकर अथवा सही या गलत का निशान लगाकर उसकी उपयुक्तता की जांच करता है। इस प्रकार बहुत ही कम समय में बहुत ही कम श्रम के द्वारा छात्रों से संबंधित एक अभिलेख तैयार हो जाता है, जो कि मूल्यांकन का आधार बनता है या शिक्षक ही तैयार करते हैं बच्चों के बारे में। नेक्स्ट है हमारा प्रश्नावली। देखो प्रश्नावली एक लिखित परीक्षा की तरह ही होता है, लेकिन लिखित परीक्षा में तो हम बच्चों का पूरा पेपर लेते हैं। प्रश्नावली में हम क्या करते हैं, एक छोटा सा पेपर लेंगे बच्चों को और छोटे छोटे से क्वेश्चन होंगे जो आपस में मिलते जुलते होंगे। ज़्यादा बच्चों को ना लिखना पड़े, ज़्यादातर तो टिकी लगाना पड़ेगा बच्चों को, और अगर कहीं लिखना भी पड़ा तो हल्का फुल्का सा लिखना पड़ेगा कि इस मछली का क्या नाम है, फंडुलस मछली। फंडुलस मछली कहाँ पाई जाती है, यहाँ पर पाई जाती है। क्या फंडुलस मछली बिना जल के जीवित रह सकती है, तो हाँ। तो इस तरह से सिम एक दूसरे से जुड़े हुए क्वेश्चन हम बच्चों से पूछेंगे, छोटे छोटे क्वेश्चन पूछेंगे। छोटे छोटे प्रश्नों का जो समूह होता है, जो एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, उस समूह को हम प्रश्नावली बोल देते हैं कि रैपिड फायर, जिस तरह रैपिड फायर में एक दूसरे से जुड़े हुए प्रश्न आते रहते हैं, तो इस तरह से ये एक तरह से रैपिड फायर होता है बच्चे के लिए। जल्दी जल्दी से बच्चों को उत्तर देना होता है, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगाना होता और एक दूसरे से जुड़े हुए प्रश्न होते हैं।
और छोटे छोटे ही होते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ता, ज़्यादा टाइम नहीं खर्च होता बच्चों को इन प्रश्नों का उत्तर देने में। छात्रों के बारे में अनेक प्रकार की सूचनाएं प्राप्त करने के लिए प्रश्नावली का प्रयोग किया जाता है। प्रश्नावली छोटे छोटे लिखित प्रश्नों का समूह होता है जिसे छात्रों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। इनमें प्रश्न विभिन्न उद्देश्यों और लक्ष्यों से संबंधित होते हैं। उत्तर देने वाले व्यक्ति प्रश्न पढ़कर उन उत्तर देने के लिए या तो सिर्फ चिन्ह लगाते हैं, उत्तर देने के लिए छात्र या तो कोई चिन्ह लगाएंगे या कहीं पर कुछ ही शब्द लिखेंगे, एक दो शब्द लिखेंगे, ज़्यादा नहीं लिखना होता है। छात्रों के द्वारा की गई अनुक्रियाओं का ज्ञान और अभिवृत्ति के बारे में हम जानकारी ले सकते हैं इन रिएक्शन से, जो छात्रों ने अनुक्रिया की है उनसे। तो देखो इसमें क्या होता है, हम बच्चों के सामने क्वेश्चन प्रस्तुत करते हैं और बच्चे उस क्वेश्चन का उत्तर देते हैं, और जैसा हमें उत्तर देते हैं उसके आधार पर हमें बच्चे के ज्ञान के बारे में जानकारी मिल जाती है कि बच्चे को इस सब्जेक्ट का कितना ज्ञान है। साक्षात्कार, इंटरव्यू। अभी जो इंटरव्यू होता है हमारा वाइवा की तरह ही होता है, लेकिन वाइवा में हमसे ज्ञानात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं और सब्जेक्ट से रिलेटेड पूछे जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो टीचर पूछता है। लेकिन इंटरव्यू में क्या होता है, पूरा पैनल बैठ जाता है, आठ दस जो हमारे सीनियर होते हैं उनका, और हमारे भावनाओं के बारे में, सामाजिक विकास, मानसिक विकास, हर विकास के बारे में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जो साक्षात्कार है वाइवा का एक अपग्रेडेड वर्जन है, उससे ऊपर वाला वर्जन है, बाकी वही है, सिमिलर सही है। किसी व्यक्ति के किसी व्यक्ति से आमने सामने वार्तालाप करके सूचनाओं को एकत्रित करना ये साक्षात्कार कहलाता है, इंटरव्यू कहलाता है। साक्षात्कार में हम क्या करते हैं, उद्देश्यनिष्ठ प्रश्न पूछते हैं। साक्षात्कार से सूचना प्राप्त करने के अतिरिक्त किसी बालक की रुचि, व्यक्ति, मनोवृत्ति आदि वगैरह का पता चल जाता है। इसके द्वारा छात्र के प्रस्तुतिकरण के आधार पर उसकी उपलब्धियों का मापन हो जाता है। तो छात्र अपना अपने आप को कैसे प्रेजेंट करता है, उसका व्यवहार कैसे रहता है, आदि चीजें भी हम फोकस करते हैं इसमें। नेक्स्ट बात कर लेते हैं वस्तु निर्माण। इसमें क्या होता है, एक टीचर बच्चों से कहता है इस चीज को बनाओ, कोई पेंटिंग बनाओ या हाथी घोड़ा पालकी, मतलब कुछ चीज़ें दे देगा उससे हाथी घोड़ा बनाओ आप, या कोई रॉ मटेरियल दे देगा एक टीचर उससे तुला बनाओ, मतलब कोई चीज़ बनाने के लिए कहेगा एक टीचर। बच्चे अपने आधार पर वह चीज़ बनाएंगे, वह चीज़ जितनी अच्छी बनेगी उसके आधार पर एक टीचर बच्चों के बारे में अंदाज़ा लगा लेगा कि इस बच्चे को कितना ज्ञान है। ये हमारा होता है वस्तु निर्माण। वस्तु बनाएगा एक बच्चा, वस्तु से एक टीचर अंदाजा लगाएगा कि इस बच्चे को कितना ज्ञान है, क्योंकि उस ज्ञान के आधार पर इस बच्चे ने वस्तु बनाई है। छात्रों के द्वारा बनाई गई वस्तुएं, तस्वीरें, चार्ट्स, मॉडल, संग्रह आदि भी जो छात्र उत्पादित साधन कहलाते हैं। इन वस्तुओं का प्रयोग करके हम छात्रों का मूल्यांकन कर सकते हैं, छात्रों की रुचियों वगैरह की जानकारी हमें मिलती है। लास्ट है हमारा विद्यालय अभिलेख। अब देखो, हम स्कूल में पढ़ते हैं तो स्कूल में हमारे काफ़ी सारे रिकॉर्ड बनते हैं। सबसे पहला रिकॉर्ड तो हमारे स्कूल डायरी बनती है। डायरी में लिखा हुआ रहता है कि आज आपका बच्चा नहीं आया स्कूल में, कहाँ था, तो मम्मी लिख देगी कि मैंने इस घर में रखा था, साइन कर देगी। तो इससे क्या होता है, बच्चे का पूरा रिकॉर्ड बन रहा है कि किस दिन बच्चा विद्यालय में आ रहा है, किस टेस्ट में बच्चे के खराब नंबर आए हैं, तो डायरी में टीचर लिखते रहते हैं। स्कूल डायरी के अलावा भी स्टूडेंट का पोर्टफोलियो बनता है, कुमुलेटिव रिकॉर्ड बनता है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे रिकॉर्ड हैं जो टीचर और हमारा जो स्कूल है वो एक बच्चे के बारे में मेंटेन करता है। उन रिकॉर्ड्स को देखकर भी हम पता लगा सकते हैं कि हमारे बच्चे की प्रगति कैसी चल रही है। तो वे रिकॉर्ड्स भी हमारे मूल्यांकन में काफ़ी सहयोग करते हैं। विद्यालय अभिलेख, स्कूल रिकॉर्ड से विद्यालय में शिक्षण के साथ साथ शिक्षक सभी छात्रों के लिए विभिन्न अभिलेख तैयार करता है, सभी सभी छात्रों से संबंधित, जैसे संचय अभिलेख, पोर्टफोलियो, उपा उपाख्यानात्मक अभिलेख, स्कूल डायरी आदि। इनमें छात्रों की रुचियों, प्रगतियां, गतिविधियां आदि का वर्णन होता है। इन सभी का प्रयोग भी मूल्यांकन में किया जाता है। इनके द्वारा छात्रों की रुचि वगैरह के बारे में हमें काफ़ी जानकारी मिल जाती है। तो ये जो रिकॉर्ड आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, जो आपका सी टेट यूपी टेट का एग्जाम है, उसमें यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि पोर्टफोलियो में क्या होता है, इसमें क्या होता है, अभिलेख स्कूल डायरी में क्या होता है, संचय अभिलेख में क्या होता है। वो बाकी हम सी टेट की क्लासेज में पढ़ लेंगे कि इनका मतलब क्या होता है। लेकिन B.Ed के पेपर में बस आपको इतना ही लिखना होता है कि हाँ ये कुछ रिकॉर्ड है, इनमें बच्चों की जानकारी होती है, इसके आधार पर भी एक टीचर बच्चों का मूल्यांकन कर लेता है। तब ये आज की हमारी वीडियो थी मूल्यांकन करने की विधियाँ। मूल्यांकन करने की कौन कौन सी विधियाँ होती हैं, आठ विधियों की हमने चर्चा की है। इसके अलावा भी काफ़ी होते हैं, हमारा वाद विवाद होता है, ग्रुप डिस्कशन, इसके अलावा और भी काफ़ी सारे होते हैं, उनके बारे में हम डिस्कस बाद में करेंगे। जैसे हमारा प्रोजेक्ट हो जाता है, बच्चों को हम प्रोजेक्ट पूरा करने के लिए दे देते हैं मिड डे मील वगैरह का, स्कूल में प्रोजेक्ट देते हैं बच्चों को साइंस से रिलेटेड वगैरह वगैरह, उनके आधार पर भी हम बच्चों का मूल्यांकन कर सकते हैं। तो ये आज की हमारी क्लास थी, मूल्यांकन करने की विधियां कौन सी होती हैं, शॉर्ट में आता है ये क्वेश्चन आपके पेपर में। आई होप अब आप इस टॉपिक को समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। B.Ed की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.